Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर क्लास सेवन्थ की NCERT History की सीरीज चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय नौवां है। यहाँ पर हम लोग क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण अध्याय को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। तो आज के अध्याय में हम लोग विभिन्न क्षेत्रों में जो भाषा का विकास हुआ है उसके बारे में पढ़ेंगे। देखिए, लोगों का वर्णन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि लोग जो भाषा बोलते हैं, जो उनकी आम बोलचाल की भाषा है, उसके अकॉर्डिंग उन्हें परिभाषित करने का प्रयास करते हैं। जैसे मथुरा के आसपास रहने वाले जो लोग हैं वो ब्रज भाषा बोलते हैं, बुंदेलखंड वाले आसपास के जो लोग हैं बुंदेलखंडी भाषा बोलते हैं, जो आपका अयोध्या वाला रीजन है वहाँ के आसपास का जो क्षेत्र है वहाँ पर अवधी बोली जाती है। तो हम स्थानीय भाषाओं के अकॉर्डिंग लोगों की संस्कृतियों को डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। कई बार क्या होता है कि हम भोजन के अकॉर्डिंग, वस्त्र के अकॉर्डिंग या फिर उनका कोई काव्य, नृत्य या संगीत है उसके अकॉर्डिंग उन्हें उनको जोड़कर उनकी संस्कृतियों को डिफाइन करने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, क्षेत्रीय संस्कृतियां जो हैं समय के साथ साथ जैसे जैसे समय गुजरता जाता है वैसे वैसे उनमें परिवर्तन भी आते हैं, कुछ कुछ नई चीज़ें जुड़ती भी हैं और कुछ पुरानी चीज़ें पीछे छूटती भी हैं। तो आज हम यहाँ पर इसी क्रम में विभिन्न क्षेत्रों में जो भाषाई विकास हुआ है, विभिन्न क्षेत्रों में जो संस्कृतियों का विकास हुआ है उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग चेर और मलयालम भाषा के विकास के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर बताया गया है कि महोदयपुरम का चेर राज्य प्रायद्वीप के दक्षिणी पश्चिमी भाग में है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, प्रायद्वीप का दक्षिण पश्चिमी भाग ये वाला भाग बोला जाएगा, जो आज के केरल राज्य का एक हिस्सा है। और ये जो चेर राज्य है ये नौवीं सदी में स्थापित किया गया था। मलयालम भाषा जो है, मलयालम भाषा इस इलाके में बोली जाती थी और यहाँ के शासकों ने भी मलयालम भाषा और लिपि का प्रयोग अपने अभिलेखों में किया है। सबसे अच्छी इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस भाषा का प्रयोग उपमहाद्वीप के सरकारी अभिलेखों में किसी क्षेत्रीय भाषा के प्रयोग का पहला उदाहरण है। यानी कहने का मतलब यह है कि अब तक हमारे यहाँ जो अभिलेख मिले हैं वो खास करके संस्कृत भाषा के, प्राकृत या पाली के मिले हैं, लेकिन क्षेत्रीय भाषा के अभिलेख बहुत कम मिले हैं। तो किसी क्षेत्रीय भाषा के अभिलेख का होना यहाँ पर एक अपने आप में एक अजूबे से कम नहीं है। तो उपमहाद्वीप यानी भारत के सरकारी अभिलेखों में क्षेत्रीय भाषा के प्रयोग का ये पहला उदाहरण है। यानी हमारे भारत में जो क्षेत्रीय भाषा का पहला अभिलेख मिला है वो मलयालम भाषा का है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी बताई गई हैं। देखिए, समय के साथ साथ चेर लोगों ने जो है संस्कृत की जो परंपरा है उनसे भी बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ ग्रहण किया है। तो केरल का मंदिर रंगमंच संस्कृत के महाकाव्यों पर आधारित था। यहाँ पे आगे बताया गया है कि मलयालम भाषा की पहली साहित्यिक कृतियां जो लगभग बारहवीं शताब्दी की बताई जाती हैं, प्रत्यक्ष रूप से संस्कृत की ऋणी हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो भी मलयालम भाषा की साहित्यिक कृतियां लिखी गई हैं वो पूरी तरह से संस्कृत की ऋणी हैं, संस्कृत ने ही उन्हें लिखने में योगदान दिया है।
चौदहवीं शताब्दी का व्याकरण तथा काव्यशास्त्र विषयक ग्रंथ है लीला तिलकम, यानी चौदहवीं शताब्दी का व्याकरण और काव्यशास्त्र विषयक ग्रंथ लीला तिलकम है, जो कि मणिप्रवालम शैली में लिखा गया है। देखिए मणिप्रवालम का अर्थ शाब्दिक अर्थ होता है हीरा और मूंगा। तो यहाँ पर हीरा मूंगा का आशय मतलब ये है कि हीरा से आशय संस्कृत है और यहाँ की जो क्षेत्रीय भाषा है उसको मूंगा माना गया है, तो इस शैली को जो है मणिप्रवालम कहा गया है, यानी ये संस्कृत और मलयालम शैली में लिखा हुआ ग्रंथ है। आगे है यहाँ पर शासक और धार्मिक परंपराएं, जगन्नाथी संप्रदाय। जैसा कि आप लोग जानते हैं देश के विभिन्न क्षेत्रों में क्षेत्रीय संस्कृतियां पल्लवित और विकसित हुई हैं, तो इसी क्रम में आप लोग यहाँ पर जगन्नाथी संप्रदाय के बारे में पढ़ेंगे। तो ये कहाँ पर है? पुरी, यानी कि जो उड़ीसा का जो पुरी है वहां पर है, उड़ीसा, पुरी उड़ीसा में। और जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ होता है दुनिया का मालिक, जो विष्णु का पर्यायवाची है, यानी जगन्नाथ का जो आज का अर्थ है वो विष्णु के पर्यायवाची में लगाया जाता है। जगन्नाथ की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जगन्नाथ की जो काष्ठ प्रतिमाएं थी, काष्ठ का मतलब लकड़ी की जो प्रतिमा थी, वो स्थानीय जनजाति लोगों के द्वारा बनाई जाती थी और आज तक भी ये परंपरा चली आ रही है। जब भी आप देखते होंगे जगन्नाथ की जो रथ यात्रा निकलती है तो रथ यात्रा में जो भी मूर्तियां होती हैं वो लकड़ी की बनी होती हैं, काष्ठ प्रतिमाएं होती हैं। जगन्नाथ जो है मूलतः एक स्थानीय देवता थे, यानी जगन्नाथ जो है पुरी या उड़ीसा रीजन के एक स्थानीय देवता थे और जिन्हें आगे चलकर विष्णु का अवतार मान लिया गया या विष्णु का रूप मान लिया गया है। बारहवीं शताब्दी में गंग वंश के एक अत्यंत प्रतापी राजा अनंत वर्मन ने पुरी में पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए एक मंदिर बनवाने का निश्चय किया है, जो कि जगन्नाथ मंदिर के नाम से, पुरी का जगन्नाथ मंदिर के नाम से फेमस भी है। तो ये जो पुरी का जो जगन्नाथ मंदिर है उसका निर्माण करवाया है गंग वंश के राजा अनंत वर्मन ने। ये आपको याद होना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बारह सौ तीस में राजा अनंग भीम तृतीय ने अपना राज्य पुरुषोत्तम जगन्नाथ को अर्पित कर स्वयं को जगन्नाथ का प्रतिनियुक्त घोषित किया है। यानी बारह सौ तीस में एक राजा हुए हैं, राजा अनंग भीम तृतीय, इन्होंने अपना राज्य पूरी तरह से भगवान जगन्नाथ को अर्पित कर दिया है और स्वयं को उनका प्रतिनियुक्त, यानी उनका कह सकते हैं उनका ठेकेदार या उनकी तरफ से नियुक्त किया गया कोई बंदा, ऐसा उन्होंने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है ताकि लोगों की आस्था भी उनमें रहे और भगवान के नाम से उनके राज्य का शासन चले, ऐसा इन्होंने किया है। राजपूत और शूरवीरता की परंपराएं, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि उन्नीसवीं शताब्दी में ब्रिटिश लोग उस क्षेत्र को जहां आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है राजपूताना कहते थे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर केवल राजपूत लोग ही रहते थे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर विभिन्न जातियों के लोग रहते थे। क्योंकि यहाँ के अधिकांश शासक जो थे वो राजपूत परिवारों से आते थे, इसीलिए ब्रिटिशर्स ने इस इलाके को राजपूताना कहा है। लगभग आठवीं शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर विभिन्न परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा है। यानी यहाँ पर राजपूत राजाओं के शासन की स्टार्टिंग आठवीं शताब्दी से मानी जाती है। जैसा कि आपने सुना भी सुना भी होगा, पृथ्वीराज चौहान का नाम सुना होगा, तो पृथ्वीराज चौहान भी जो है यहीं से बिलोंग करते थे।
राजपूत सूरवीरों की जो कहानियां हैं काव्यों एवं गीतों में सुरक्षित हैं और चारण भाटों द्वारा गाई जाती हैं। यानी यहाँ के जो सूरवीर हैं उनकी जो भी कहानियां वगैरह हैं वो यहाँ के काव्यों में, गीतों में सुरक्षित हैं और यहाँ के जो चारण भाट हैं यानी कहानी कहने वाले, उनके गीतों को कहने वाले, उनके द्वारा गाई जाती हैं। और गाने का उद्देश्य क्या है? गाने का उद्देश्य ये है कि उनकी जो आने वाली पीढ़ियां हैं वो अपने पूर्वजों के इतिहास से सीखें, पूर्वजों के बलिदान से सीखें, उनकी परंपराओं से सीखें कि वो कितने वीर रहे थे, किस तरह के साहसी व्यक्ति थे। तो इस उद्देश्य से ये चारण भाट के द्वारा ये काव्य या गीत यहाँ पर गाए जाते हैं। तो यहाँ की जो कहानियां हैं, इन कहानियों में अक्सर नाटकीय स्थितियों और स्वामी भक्ति, मित्रता, प्रेम, शौर्य, क्रोध आदि प्रबल संवेगों का चित्रण होता है। यानी कि यहाँ पर जो चारण भाटों, भाटों के द्वारा जो कहानियां कही जाती हैं उनमें नाटकीय स्थितियां देखने को मिलती हैं। यानी स्वामी भक्ति, लोगों की अपने स्वामी के प्रति भक्ति, मित्रता, प्रेम, शौर्य, क्रोध, ये सब चीजों का संवेगों का चित्रण किया जाता है इन कहानियों के माध्यम से। अब देखिए आगे आप लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि क्या इन कहानियों में महिलाओं को जगह मिली है या नहीं मिली है। ये भी तो जानना जरूरी है कि यहाँ पर जो शूरवीरता की जो कहानियां हैं उनमें महिलाओं का स्थान कितना है, ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो देखिए जैसा कि आप लोग जानते होंगे, पद्मावती और अलाउद्दीन खिलजी वाला किस्सा आपने सुना भी होगा। तो कहानियों में पुरुष स्त्रियों को जीतने के लिए अथवा उनकी रक्षा के लिए आपस में लड़ते थे। यानी पद्मावती और अलाउद्दीन जो पूरी कहानी है, पूरा युद्ध आपने मूवी भी देखी होगी, इतिहास में भी पढ़ा होगा। तो हमें कहानियों में कुछ ऐसे ही वर्णन मिलते हैं कि यहाँ पर पुरुष स्त्रियों को जीतना चाहते थे और कुछ यहाँ के जो राजा हैं या उनके जो पति वगैरह हैं उनके आत्मसम्मान की रक्षा के लिए लड़ते भी थे। कहानियों में चित्रित किया गया है कि स्त्रियां अपने सूरवीर पतियों का जीवन मरण दोनों में अनुसरण करती थी। यानी यहाँ पर स्त्रियों का पृथक वजूद नहीं है, ऐसा नहीं है कि स्त्रियां बिल्कुल अपने पतियों से पृथक हों। जैसा उनका पति चाह रहे हैं, जैसे उनके पति चाह रहे हैं, उसी तरह से उनके पथ को, उनके रास्ते को ये स्त्रियां फॉलो करती थी। यानी कि ये अपने पत, अपने शूरवीर पतियों का जीवन मरण दोनों में अनुसरण करती थी। जैसे आपने जौहर के बारे में सुना होगा, सती प्रथा जो कि राजस्थान में जौहर के नाम से जानी जाती है। हालांकि सती प्रथा में क्या होता है, सती प्रथा में तो मरने के बाद अगर पति मर जाता है तो उसके बाद उसकी चिता पर स्त्री लेटती है। जौहर में क्या होता है, जौहर में अगर किसी स्त्री का पति जो है युद्ध में गया है और उसे ऐसा लगता है कि अब हमारा राज्य सुरक्षित नहीं है, हमारे पति वापस नहीं आएंगे, तो स्त्रियां अपनी स्वेच्छा से अग्नि प्रज्वलित करके उसमें अपने प्राण त्याग देती हैं, जैसा कि आप यहाँ पर इमेज में देख भी पा रहे होंगे। तो सती प्रथा द्वारा अपने मृतक पतियों की चिता पर जिंदा जल जाने की प्रथा का भी कुछ कहानियों में उल्लेख पाया जाता है। यहाँ की कुछ कहानियां उनमें सती प्रथा का भी उल्लेख मिलता है। हालांकि यहाँ पर जौहर प्रथा रही है। कथक नृत्य की कहानी, तो यहाँ पर हम ऐसे क्षेत्रीय नृत्य के बारे में पढ़ेंगे। तो ये कथक नृत्य की कहानी। देखिए कथक की बात करें तो कथक शब्द जो है ये कथा शब्द से निकला है, जिसका प्रयोग संस्कृत और अन्य भाषाओं में कहानी के लिए किया जाता है। यानी कथक कथा शब्द से निकला है और इसका प्रयोग संस्कृत और अन्य भाषा में कहानी कहने के लिए किया जाता है। कथक क्या है? कथक मूल रूप से उत्तर भारत के मंदिरों में कथा यानी कहानी सुनाने वालों की एक जाति थी, जो अपने हाव भाव और संगीत से अपने कथावाचन को अलंकृत किया करते थे। यानी कथक जो है मूल रूप से उत्तर भारत में एक जाति हुआ करती थी जो कि कहानी कहने का काम करते थे और ये कहानी अपने हाव भाव के जरिए संगीत के माध्यम से लोगों को सुनाते थे।
पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों में भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ कथक नृत्य शैली का रूप धारण करने लगा है। ये पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जब उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन अपने चरम पर था तो उस आंदोलन में कथक भी जुड़ गया है और कथक आंदोलन में जब जुड़ गया है तो कथक जो है, कथक ने नृत्य शैली का रूप धारण कर लिया है। अब देखिए समय के साथ साथ क्या हुआ, जब भक्ति आंदोलन का विस्तार उत्तर भारत में हुआ है तो भक्ति आंदोलन में उत्तर भारत में श्री कृष्ण और राधा के प्रेम की कहानियां ज्यादा चली हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कथक में जो है राधा कृष्ण के जो पौराणिक आख्यान हैं, इन पौराणिक जो कहानियां हैं, ये लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे, जिन्हें रासलीला कहा जाता था। जैसा कि आप यहाँ पर इमेज में देख पा रहे होंगे। तो कथक जो है मूल रूप से तो उत्तर प्रदेश का नृत्य है, हालांकि उत्तर भारत में सभी जगह ही चलता है। इसके अलावा जो मुगल शासक हुए हैं, जो मुस्लिम एम्परर हुए हैं, उन लोगों ने भी कथक को संरक्षण प्रदान किया है। मुगल बादशाहों और उनके अभिजातों के शासनकाल में कथक नृत्य राज दरबार में प्रस्तुत किया जाता था। आगे चलकर यह दो परंपराओं अर्थात घरानों में फूला फला, कौन कौन से दो घराने थे, एक तो राजस्थान जयपुर के राज दरबारों में और दूसरा लखनऊ में। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह, इनके संरक्षण में यह प्रमुख कला रूप में उभरा है। यानी सबसे ज्यादा संरक्षण जो है अवध के नवाब वाजिद अली शाह ने कथक को दिया है। 1850 से 75 के दौरान यह नृत्य शैली के रूप में पंजाब, हरियाणा, जम्मू और कश्मीर, बिहार तथा मध्य प्रदेश के निकटवर्ती इलाकों में फैला है। अब देखिए आगे यहाँ पर बताया गया है कि आज़ादी के बाद देश में वैसे तो पहले छह थे, अभी वर्तमान में यानी अभी आपका जो करंट का डेटा है उसके अकॉर्डिंग नौ शास्त्रीय नृत्य रूपों को भारत सरकार ने मान्यता दी है। यानी हमारे यहाँ अभी वर्तमान में नौ शास्त्रीय नृत्य हैं। अब आपके मन में एक सवाल आता होगा कि शास्त्रीय नृत्य और लोक नृत्य में अंतर क्या है। एक तो लोक नृत्य होते हैं, लोक का मतलब जो अपने अपने स्थानीय क्षेत्रों में किए जाते हैं वो तो लोक नृत्य बोले जाते हैं। शास्त्रीय का मतलब पहले देखिए, शास्त्रीय का मतलब पहली बात तो ये हो गया जो शास्त्र सम्मत विधि से किया जाए, जिसको करने के पूरे तरीके हों, जो कई सालों से हो रहा हो, यानी कि लगभग आजकल से नहीं हो रहा हो बल्कि कई सौ सालों से, यानी पाँच सौ हजार सालों से जिसको करने की परंपरा रही हो, जिसमें शास्त्र की जो विधियां हैं वो भी समाहित कर ली गई हों, जिसको एक लंबे प्रशिक्षण के तहत सिखाया गया हो, तो ऐसे नृत्यों को शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता दी जाती है। तो वर्तमान में आपके भारत में नौ नृत्य रूपों को शास्त्रीय के रूप में मान्यता दी गई है, जिनमें कथक, कथक मूल रूप से उत्तर प्रदेश का नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है, भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, कथकली या कथाकली केरल का है, मोहिनीअट्टम भी केरल का है, ओडिसी उड़ीसा का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, मणिपुरी मणिपुर का है, सत्रिया जो है ये आसाम का है, और छऊ जो है पूर्वी भारत, पूर्वी भारत में आपका झारखंड, उड़ीसा ये सब जगह आ जाती हैं, तो छऊ जो है पूर्वी भारत का नृत्य है। लघु चित्रों की परंपरा, देखिए जैसा कि आपको नाम से स्पष्ट हो रहा होगा, लघु का मतलब होता है छोटे आकार के चित्र, जिन्हें आमतौर पर जल रंगों से कपड़े या फिर कागज पर चित्रित किया जाता है।
देखिए, प्राचीनतम जो लघुचित्र हैं वो तालपत्रों या फिर लकड़ी की तख्तियों पर चित्रित किए गए थे। सर्वाधिक सुंदर लघुचित्र पश्चिम भारत में जैन ग्रंथों को सचित्र बनाने के लिए प्रयोग किए गए थे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पश्चिम भारत में वल्लभी में जैन ग्रंथों का संकलन किया गया था, तो जैन ग्रंथों को सचित्र बनाने के लिए लघुचित्रों का प्रयोग किया गया था। इसके अलावा मुगल काल के जो भी शासक रहे हैं उन्होंने भी लघुचित्र बनाने वाले जो भी चित्रकार हैं उनको संरक्षण प्रदान किया है। तो मुगल बादशाह अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने इतिहास और काव्यों की पांडुलिपियां चित्रित करने वाले चित्रकारों को संरक्षण प्रदान किया था। यहाँ पे बताया गया कि मुगल काल की जो पांडुलिपियां हैं आमतौर पर चटक रंगों में चित्रित की जाती थीं और उनमें दरबार के दृश्य, लड़ाई तथा शिकार के दृश्य और सामाजिक जीवन के अन्य पहलू चित्रित किए जाते थे। आपके सामने यहाँ पर मुगल काल का एक यहाँ पर लघु चित्र यहाँ पर आपके सामने लगाया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये आपकी NCERT की पुस्तक में दिया गया था। अब देखिए, जब मुगल साम्राज्य का पतन हुआ है तो मुगल साम्राज्य के पतन होने के बाद जो मुगल साम्राज्य के चित्रकार थे वो यहाँ से निकलकर देश के विभिन्न भागों में चले गए हैं। तो जो मुगल काल की जो चित्रकारी की परंपरा थी वो देश के अन्य भागों में या अन्य जगहों पर जहाँ जहाँ पर अन्य शासक थे वहाँ तक भी पहुँची है। इसके अलावा कुछ क्षेत्र ऐसे भी थे जहाँ पर चित्रकारी की परंपरा पहले से चली आ रही थी, तो वहाँ पर अभी भी चित्रण जारी रहा है। जैसे मेवाड़, जोधपुर, बूंदी, कोटा और किशनगढ़ जैसे केंद्रों में पौराणिक कथाओं और काव्यों के विषयों का चित्रण बराबर जारी रहा है। सत्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में हिमाचल प्रदेश में लघु चित्रकला की एक साहसपूर्ण एवं भावप्रवण शैली का विकास हो गया है, जिसे बसोहली शैली कहा जाता है। देखिए, बसोहली जो शैली है इसका विकास मूलतः हिमालय की तलहटी में हुआ है। खास करके हिमाचल उत्तराखंड वाले रीजन में ये शैली प्रचलित है, तो इसको बसोहली शैली कहा जाता है। यहाँ जो सबसे लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई थी वह भानुदत्त की रसमंजरी थी, यानी भानुदत्त की रसमंजरी जो पुस्तक है ये बसोहली शैली में जो है इसमें चित्र बनाए गए थे। सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह के दिल्ली पर आक्रमण और दिल्ली को विजित करने के परिणाम स्वरूप जो मुगल कलाकार हैं वो मैदानी इलाकों को छोड़कर पहाड़ी क्षेत्रों की ओर पलायन कर गए हैं, जिसके फलस्वरूप पहाड़ी क्षेत्रों में चित्रकारी की एक नई शैली कांगड़ा शैली विकसित हुई है। तो जो चित्रकार मैदानी इलाकों को छोड़कर पहाड़ी इलाकों पर गए हैं उन चित्रकारों ने वहाँ की जो वैष्णव परंपराएं हैं उनसे प्रेरणा ली है, यानी उनकी प्रेरणा का स्रोत वहाँ की वैष्णव परंपराएं हैं। कांगड़ा शैली की विशेषता क्या है? ठंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों का प्रयोग। देखिए, इसमें कांगड़ा शैली के चित्रों में कोमल रंगों का प्रयोग किया जाता है और विषयों का काव्यात्मक निरूपण कांगड़ा शैली की विशेषता है। जैसे आप देख पा रहे हैं राधा और गोपियों का चित्रण यहाँ पर किया गया है, तो यहाँ पर विषयों का काव्यात्मक निरूपण इसमें किया जाता है।
आगे यहाँ पर बांग्ला भाषा के विकास की कहानी बताई गई है कि बंगाली भाषा का विकास या बांग्ला भाषा का विकास कैसे हुआ है। देखिए, जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम अक्सर क्षेत्रों के नाम वहाँ के निवासियों के द्वारा जो बोली जाने वाली भाषा है इसके अनुसार निर्धारित करते हैं। यानी कोई व्यक्ति अगर ओडिया भाषा बोल रहा है तो हम ये मानते हैं कि वो ओडिया प्रदेश से बिलोंग करता होगा। कोई व्यक्ति अगर गुजराती भाषा बोल रहा है तो हम कह देते हैं वो गुजराती प्रदेश से बिलोंग करता है। तो इसी प्रकार बांग्ला भाषा का भी है, जिन क्षेत्रों में लोग बंगाली भाषा बोल देते हैं उस क्षेत्र को हम बंगाल के नाम से आज जानते हैं। बंगाली की बात करें तो बंगाली संस्कृत से निकली हुई भाषा मानी जाती है। हालांकि बंगाली भाषा के बारे में जो आरंभिक अध्ययन है उससे ये बात स्पष्ट होती है कि आरंभिक जो यहाँ पर लोग थे तो आरंभिक लोग यहाँ पर संस्कृत से उपजी हुई भाषाओं को नहीं बोलते थे। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है कि प्रारंभिक ईसा पूर्व के संस्कृत ग्रंथों, ग्रंथों के अध्ययन से पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्कृत से उपजी हुई भाषाएं यहाँ पर नहीं बोलते थे। ईसा पूर्व चौथी से लेकर तीसरी शताब्दी से बंगाल और मगध, मगध मतलब दक्षिण बिहार के बीच वाणिज्यिक संबंध स्थापित हो गए, हो गए हैं। इसकी वजह से क्या है, संस्कृत का प्रभाव इस क्षेत्र में बढ़ता चला गया है। चौथी शताब्दी के दौरान गुप्तवंशी शासकों ने उत्तरी बंगाल पर अपना राजनीतिक नियंत्रण स्थापित कर लिया है और वहां पर ब्राह्मणों को बसाना स्टार्ट कर दिया है। तो जब ब्राह्मणों को वहां पर बसाना स्टार्ट किया है तो इस वजह से वहां पर संस्कृत का प्रभाव बढ़ता गया है। सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री ह्वेनसांग ने यह पाया है कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर जब गुप्त वंश ने अपना राजनीतिक शासन स्थापित किया, राजनीतिक नियंत्रण स्थापित किया है, जब यहाँ पे ब्राह्मणों को बसाया है तो ब्राह्मणों ने यहाँ पर संस्कृत का प्रचार प्रसार किया है। तो यहाँ पर जो भी भाषाएं थी उनमें संस्कृत के शब्द मिक्स हो गए थे। तो जब ह्वेनसांग यहाँ पर आया है तो उसने देखा है कि यहाँ पर संस्कृत से संबंधित भाषाएं यहाँ पर बोली जा रही हैं। इसके अलावा बंगाल में आठवीं शताब्दी से पाल शासकों के अंतर्गत एक क्षेत्रीय राज का उद्भव हो गया है। फिर बाद में पंद्रह सौ छियासी में जब अकबर ने बंगाल को जीत लिया है तो उसे सूबा माने जाने लगा है, यानी एक प्रांत माना जाने लगा है। उस समय प्रशासन की भाषा तो फारसी थी, लेकिन बंगाली एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में विकसित हो रही थी। यानी ऐसा माना जाता है कि पंद्रहवीं शताब्दी तक आते आते उपभाषाओं और बोलियों का एक बंगाली समूह एक सामान्य साहित्यिक भाषा के रूप में एक वक्त एकबद्ध हो गया है, ऐसा माना जाने लगा है। देखिए, बंगाली के प्रारंभिक साहित्य को दो श्रेणियों में बांटा जा सकता है। कौन कौन सी दो श्रेणियां हैं? पहली श्रेणी जो है संस्कृत की श्रेणी है, इसमें संस्कृत महाकाव्यों के अनुवाद, मंगल काव्य, जैसा कि मंगल काव्य का शाब्दिक अर्थ है शुभ या यानी कि मांगलिक काव्य या शुभ काव्य, उसको मंगल काव्य बोला जाता है। और भक्ति साहित्य जैसे गौड़ीय वैष्णव आंदोलन के नेता श्री चैतन्य देव की जो जीवनी वगैरह है वो भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा दूसरे प्रकार के साहित्य में नाथ साहित्य आ जाता है, जैसे मैनामती गोपीचंद्र के गीत हैं, धर्म ठाकुर की पूजा से संबंधित कहानियां हैं, परिकथाएं हैं, लोक कथाएं हैं और गाथा गीत हैं। देखिए, धर्म ठाकुर जो हैं बंगाल के एक क्षेत्रीय लोकप्रिय देव हैं, जिनकी पूजा अक्सर एक पत्थर या फिर लकड़ी की मूर्ति के रूप में की जाती है। तो इनसे संबंधित जो कहानियां हैं ये सब नाथ साहित्य में आ जाती हैं।
पीर और मंदिर, यहाँ पर बंगाल के बारे में बात हो रही है। देखिए, जैसा कि बंगाल के बारे में अगर आप बंगाल का पूरा अध्ययन करेंगे तो आप ये पाएंगे कि सोलहवीं शताब्दी से लोगों ने बड़ी संख्या में पश्चिम बंगाल के कम उपजाऊ क्षेत्रों से निकलकर जो यहाँ का जो दलदली या जंगली इलाका है वहाँ पर बसना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि वहाँ पर अच्छी खासी उपज होती थी, अच्छी खासी खेती होती थी। हालांकि वहाँ पर जीवन इतना आसान नहीं था, लेकिन लोगों ने कम उपजाऊ क्षेत्र से उपजाऊ क्षेत्रों की ओर पलायन करना स्टार्ट किया है। ये वही समय है जिस समय में बंगाल पर मुगलों का नियंत्रण स्थापित हुआ है और मुगलों ने पूर्वी डेल्टा के प्रदेश के केंद्रीय भाग में स्थित ढाका नगर में अपनी राजधानी स्थापित की है। तो ढाका में जब इन्होंने अपनी राजधानी स्थापित की है तो मुगल अपने साथ तमाम सैनिकों को, तमाम प्रशासनिक अधिकारियों को भी लेकर आए हैं। तो प्रारंभ में बाहर से आकर यहाँ पर बसने वाले लोगों को सुख सुविधाएं तथा आश्वासन समुदाय के नेताओं ने प्रदान किया। समुदाय के नेता मतलब जो मुस्लिम समाज के वहां पर लोग हैं, उन्होंने यहाँ पर जो नए लोग आए थे उनको सुख सुविधाएं प्रदान की, आश्वासन दिए। तो ऐसे जो लोग जो कि समुदाय के नेता कहे जाते थे, इन लोगों को यहाँ पर स्नेह और आदर से पीर कहा गया है। देखिए, ऐसा कभी कभी माना जाता था कि इन नेताओं के पास अलौकिक शक्तियां हैं। पीर जो है फारसी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है आध्यात्मिक मार्गदर्शक होता है। जैसे कल के अध्याय में हम पीर और औलिया के बारे में बता रहे थे, तो यहाँ पर पीर का अर्थ एक तरह से आध्यात्मिक मार्गदर्शक या फिर एक साधु वगैरह मान सकते हैं, इस तरह का एक अर्थ होता है। पीर श्रेणी में संत या सूफी और अन्य धार्मिक महानुभाव, साहसी उपनिवेशी, देवत्व प्राप्त सैनिक एवं योद्धा, विभिन्न हिंदू एवं बौद्ध देवी देवता और यहां तक कि जीवात्माएं भी शामिल हैं। देखिए, जीवात्मा का विचार क्या है? जीवात्मा जो है जीववाद से निकला हुआ विचार है। जीववाद में भरोसा रखने वालों का मानना यह है कि पेड़ पौधों, जड़ वस्तुओं और प्राकृतिक घटनाओं में भी जीवात्मा होती है, तो इस ये जीवात्मा बोली जाती है, इसको जीववाद बोला जाता है, इस पूरे कॉन्सेप्ट को जीववाद बोला जाता है। तो पीरों की पूजा पद्धतियां यहाँ पर बहुत ज्यादा लोकप्रिय हो गई और उनकी जो मजारें हैं, कल के अध्याय में भी मैंने बताया था कि पीर की मजार होती है और औलिया की दरगाह होती है। तो पीर की जो मजारें हैं बंगाल में सर्वत्र पाई जाती हैं। इसके अलावा बंगाल में मंदिर निर्माण की जो परंपरा है, तो बंगाल में पंद्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में मंदिर बनाने का दौर जोरों पर रहा है, जो उन्नीसवीं शताब्दी में आकर समाप्त हो गया है। यानी यहाँ पर मंदिर बनाने की जो परंपरा है पंद्रहवीं शताब्दी से स्टार्ट हुई है और लगभग उन्नीसवीं शताब्दी में आकर समाप्त हो गई है। बंगाल में जो मंदिर है वो बहुत ज़्यादा भव्य मंदिर नहीं बनाए जाते थे, बल्कि साधारण ईंटों और मिट्टी के गारे से अनेक मंदिर निम्न सामाजिक समूहों जैसे कालू यानी तेली, कंसारी यानी घंटा धातु के कारक कारीगर, इनके समर्थन से बनाए गए थे। यानी यहाँ पर जैसे उत्तर भारत में भव्य भव्य मंदिर बनाए गए, उस तरह के मंदिर यहाँ पर नहीं थे। यहाँ के मंदिर जो थे साधारण ईंटों से और मिट्टी गारे से बनाए गए थे। यहाँ पर पहले जो भी स्थानीय देवी देवता थे, जो पहले गांव में लोगों के स्थानीय देवी देवता थे, वो वहां पर उनकी जो छप्पर वाली झोपड़ियां होती थी उनमें पूजे जाते थे। इस तरह की जो आप देख पा रहे होंगे छप्पर वाली झोपड़ियां थी, इनमें पूजे जाते थे। बाद में जब ब्राह्मणों का प्रभाव यहाँ पर बढ़ा है तो ब्राह्मणों ने उन देवताओं को बड़े देवता के रूप में मान्यता दी है या बड़े देवता से जोड़ दिया है। तो ऐसे करके बाद में उनकी प्रतिमाएं मंदिरों में स्थापित की जाने लगी हैं।
तो यहाँ के जो मंदिर हैं, इन मंदिरों की शक्ल या आकृति बंगाल की छप्परदार झोपड़ियों की तरह दो चाला यानी दो छतों वाली या चौचाला या चार छतों वाली, जैसे आप देख पा रहे हैं ये चार छत वाला बोला जाएगा, चौचाला है, ये चौचाला का चित्र है ये, और पीछे आपके सामने दो चाला यानी एक साइड इसकी एक छत ये हो गई और एक अपोजिट साइड में एक छत इसकी ये हो गई। चौचाला में चार छतें हैं यानी एक साइड ये हो गई, एक साइड इसकी ये हो गई, एक इसके बिल्कुल पीछे वाली ये साइड होगी और एक ये साइड होगी, ये चौचाला बोला गया है। मंदिर की खास बात क्या है कि मंदिर आमतौर पर एक वर्गाकार चबूतरे पर बनाए जाते थे। इनके भीतरी भाग में कोई सजावट नहीं होती थी, यानी बंगाली मंदिरों की खास बात यह है कि बंगाली मंदिरों के भीतरी भाग में कोई सजावट नहीं होती थी, लेकिन अनेक मंदिरों की बाहरी दीवारें चित्रकारियों, सजावटी टाइलों अथवा मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी। यानी इनकी जो बाहरी दीवारें हैं, बाहरी जो स्ट्रक्चर है, वहां पर चित्रकारी वगैरह, सजावटी टाइल वगैरह या मिट्टी की पट्टियां वगैरह उनसे इन्हें सजाया जाता था। पश्चिम बंगाल के बांकुरा जिले में विष्णुपुर के मंदिरों में सजावटें अत्यंत उत्कृष्ट कोटि की की गई हैं। मछली भोजन के रूप में, देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारे आसपास के क्षेत्र में जो उपलब्ध संसाधन होते हैं वही हमारे आहार का हिस्सा बनते हैं। जैसे आपने देखा होगा जिन क्षेत्रों में खाद्यान्न वगैरह अच्छी खासे होते हैं तो वहाँ पर अधिकांश लोग वेजिटेरियन होते हैं, और ऐसे कुछ इलाके जहाँ पर खाद्यान्न वगैरह की आपूर्ति कम होती है वहाँ पर नॉन वेज को ज़्यादा बढ़ावा मिलता है। तो यहाँ पर बंगाल की अगर बात करें तो बंगाल एक नदीय मैदान है जहाँ मछली और धान की उपज बहुतायत से होती है। तो मछली पकड़ना यहाँ का प्रमुख धंधा रहा है और बंगाली साहित्य में मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख भी देखने को मिलता है। यहाँ तक कि बंग, बंगाल के जो मंदिर हैं या बौद्ध विहार हैं, तो यहाँ पर जो दीवारों की पट्टियाँ जो लगी हुई हैं, इनमें भी महिलाओं को मछलियों को साफ करते हुए मार्केट में उन्हें ले जाते हुए दिखाया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ की पट्टी पर एक लगी हुई महिला का चित्र है जो कि मछली को काट रही है। तो यहाँ पर मछलियों के मछली का खाद्यान्न में प्रमुख स्थान रहा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, सनातन परंपरा में जो ब्राह्मण लोग हैं वो नॉनवेज नहीं खाते हैं, मछली वगैरह आहार में नहीं लेते हैं। हालांकि बंगाल में क्या है, बंगाल में यहाँ के ब्राह्मणों ने यहाँ की दशाएं देखते हुए, यहाँ की परिस्थितियां देखते हुए, क्योंकि पूरा का पूरा जो बंगाली कल्चर है, बंगाली कल्चर में वहाँ का खाद्यान्न का मुख्य आहार मछली है, तो इन्होंने जो अपने जो भी धार्मिक नियम थे उनमें परिवर्तन किया। ब्रह्मधर्म पुराण जो बंगाल में रचित तेरहवीं शताब्दी का संस्कृत ग्रंथ है, इसने स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्म की मछली खाने की अनुमति दी है। यानी कहने का मतलब यह है कि बंगाल के जो ब्राह्मण हैं वो मछली खाते हैं, जबकि उत्तर भारत के अगर ब्राह्मणों की बात करें तो उत्तर भारत में ब्राह्मणों के यहाँ नॉनवेज खाना वर्जित है, जबकि बंगाल में क्या है, क्योंकि यहाँ पर आहार का हिस्सा रही है मछली, तो यहाँ के ब्राह्मणों ने यहाँ के जो धर्म ग्रंथ हैं उनमें थोड़ा बहुत संशोधन करके मछली की कुछ खास खास किस्में जो है अपने खाने योग्य निकाल ली हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई गई है।
अब देखिए अन्यत्र में यूरोप में राष्ट्र राज्यों के उदय की कहानी बताई गई है। अठारहवीं शताब्दी के अंत तक यूरोप के लोग स्वयं को एक साम्राज्य जैसे कि ऑस्ट्रिया हंगरी साम्राज्य की प्रजा या फिर किसी चर्च जैसे यूनानी रूढ़िवादी चर्च के सदस्य अपने आप को मानते थे। लेकिन अठारहवीं शताब्दी के अंतिम दशकों में लोग स्वयं को एक ऐसे समुदाय के सदस्य के रूप में पहचानने लगे हैं जो एक भाषा जैसे कि फ्रेंच या जर्मन बोलते थे। यानी कहने का मतलब यह है कि पहले यहाँ पर लोगों में ये नहीं था कि क्षेत्र में एक भाषा बोली जाती है वही हमारा राज्य बनेगा, ऐसी कोई भावना नहीं थी। पहले जो भी यहाँ पर साम्राज्य थे उनमें विभिन्न भाषाओं के रहने वाले लोग उन साम्राज्य का हिस्सा हुआ करते थे। लेकिन समय के साथ साथ क्या हुआ है, लोग अपनी क्षेत्रीय भाषाओं पर गर्व करने लगे हैं और उन्हें लगने लगा है कि हमारे जो क्षेत्रीय भाषाओं वाले इलाके हैं इन्हीं को एक राज्य के रूप में परिणत कर दिया जाए। प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में रोमानिया में विद्यालयी पाठ्यपुस्तकें ग्रीक के स्थान पर रोमानियन में लिखी जाने लगी हैं और हंगरी में लैटिन के स्थान पर हंगेरियन को राजभाषा के रूप में अपनाया गया है। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर धीरे धीरे करके लोगों के अंदर अपनी भाषा के रूप में एक अलग राष्ट्र की डिमांड उभरने लगी है। 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में इटली और जर्मनी के एकीकरण के लिए हुए आंदोलनों ने इस भावना को और अधिक बल दिया है। तो ऐसे करके यहाँ पर राष्ट्र राज्यों का उदय हुआ है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और इस चैप्टर से संबंधित जो प्रश्नों वाला वीडियो है वो भी अवश्य देखिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।